दोस्तों HDFC bank से मिला है मुझे 79,800 रुपीज़ का personal loan का offer. तो दोस्तों अगर मैं चाहूँ तो इस लोन को एक साल के लिए ले सकता हूँ या फिर दो साल के लिए ले सकता हूँ या फिर अगर मैं चाहूँ तो इसको तीन साल के लिए लोन लेके आराम से चुकता कर सकता हूँ। तो दोस्तों आज के video में हम ये analysis करेंगे कि जब भी आपको बैंक की तरफ से कोई एक लोन मिलता है तो उस लोन को आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। अगर लेना चाहिए तो कितने टाइम के लिए लेना चाहिए। जैसे कि इस लोन को अगर मैं एक साल के टेन्योर के लिए लेता हूं तो इसके लिए ईएमआई कितनी आएगी और मुझे बैंक को टोटल कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा। उसके साथ साथ हम दो साल के लिए भी देखेंगे ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट और तीन साल के लिए भी हम इसका कैलकुलेट करेंगे और आखिर में हम ये देखेंगे कि इन तीनों में से कौन सा मेरे लिए बेस्ट चॉइस है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपका वो अपना ऑफ़र दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ गए हैं और ऑफ़र को चेक करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों हम यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे और जैसे ही डेट ऑफ बर्थ हम डाल देंगे उसके बाद हम यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा और हम इसको लॉगिन कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने लॉगिन कर लिया है और हमारा जो लोन का offer है 79,800 रुपीज़ का है। आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों 12 महीने के लिए देख सकते हैं मेरी E M I seven thousand four hundred fifty nine। उसके बाद दोस्तों अगर मैं इसको 24 मंथ्स यानी कि दो साल के लिए चूज करता हूं तो मेरी ईएमआई आ जाती है चार हज़ार एक सौ पचास रुपये के आसपास। उसके बाद दोस्तों अगर मैं इसको तीन साल के लिए चूज करता हूं यानी कि 36 मंथ तो ये जाती है 3037 यानी कि 3040 रुपीज़ के आसपास। अब इन तीनों वैल्यू को लेके हम कैलकुलेट करेंगे और देखेंगे कि इसमें से कौन सा हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा दोस्तों। तो चलिए हम चलते हैं कैलकुलेटर पे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अपना हमारे एक्सेल सीट पे। यहाँ पे हमें लोन का offer मिला है 79,800, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको हम वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर इसका हम ईएमआई का कैलकुलेशन करेंगे। तो जैसे कि हमने देखा था दोस्तों तो इसका वन ईयर का ईएमआई था 7459 रुपीज़। तो इस यहाँ पे हम ईएमआई डाल देंगे 7459 रुपीज़। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप एक ईयर के लिए ये वाला अगर मैं लोन लेता हूँ तो मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा दोस्तों ये वाला 9708 रुपीज़। उसके बाद मैं टोटल बैंक को दूंगा 89,508 रुपीज़, यानी कि मैं 79,800 का लोन ले रहा हूं और बैंक को दे रहा हूं 89,508 रुपीज़ का। और इसका जो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट है दोस्तों वो 12.16% के आसपास है। उसी तरह से अगर मैं दो साल का ईएमआई का वैल्यू डालता हूं, मान लीजिए दो साल यानी कि 24 महीने के लिए अगर मैं ईएमआई लेता हूं, लोन को लेता हूं 24 महीने के लिए, तो इसकी ईएमआई आती है दोस्तों 4130 रुपीज़। तो मैं वो वैल्यू यहाँ पे डाल देता हूँ 4130 रुपीज़। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इंटरेस्ट दे रहा हूँ 19,320 रुपीज़।
और टोटल मैं बैंक को दे रहा हूँ ninety nine thousand one hundred twenty rupees. यानी कि अगर मैं 79,800 का लोन दो साल के लिए लेता हूँ तो मेरी ईएमआई आएगी लगभग चार हज़ार तीस एक सौ तीस रुपये और मैं बैंक को सिर्फ इंटरेस्ट दूंगा उन्नीस हज़ार तीन सौ बीस और टोटल दूंगा ninety nine thousand one hundred twenty rupees. यहाँ पे जो मेरा इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट आता है दोस्तों वो 24.2 परसेंट आता है। उसी उसी तरह से अगर मैं दोस्तों तीन साल का वैल्यू डालूं, जहाँ पे मेरा ईएमआई का वैल्यू था three thousand thirty seven rupees, three thousand thirty seven अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे जो इंटरेस्ट पेड हो रहा है मैं बैंक को दे रहा हूँ twenty nine thousand five hundred thirty two rupees का इंटरेस्ट तीन साल में, और टोटल मैं बैंक से ले रहा हूँ सेवेंटी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड, पर तीन साल में बैंक को मैं लौटा रहा हूँ एक लाख नौ हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये। और यहाँ पे जो री इंटरेस्ट आ रहा है दोस्तों वो तीन साल में कुल मिला के थर्टी सेवन परसेंट का आ रहा है। यानी कि मैं बैंक से ले रहा हूँ सेवेंटी नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड और दे रहा हूँ एक लाख नौ हज़ार तीन सौ बत्तीस, तो इसका जो इंटरेस्ट हो गया दोस्तों वो थर्टी सेवन परसेंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं अपना टेन्योर जितना कम रखूँगा, यानी कि मैं जितना कम अवधि के लिए लोन लूँगा मुझे उतना कम इंटरेस्ट बैंक को देना पड़ रहा है दोस्तों। तो इस हिसाब से आप अपनी ईएमआई कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि आपका अब यहाँ पे दोस्तों आप एक बात याद रखिए, आप जितना कम टाइम के लिए लोन लेंगे आपका बैंक को उतना कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा। यहाँ से हमें पता चल जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इस छोटे से वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। दोस्तों ये एक्सेल सीट मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहें तो इसको डाउनलोड करके आप भी खुद से चेक कर सकते हैं। आपको जितना भी लोन का ऑफर आएगा यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए आपको एक लाख रुपए का लोन का ऑफर आया तो बस यहाँ पे दोस्तों आपको एक लाख टाइप कर देना है, तो और बाकी का अमाउंट खुद ब खुद अपने आप से चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना ईएमआई जो भी वैल्यू देंगे वो डाल देंगे और उसका कैलकुलेशन जब बस यहाँ पे आपको लोन का ऑफर का डालना है और बस ईएमआई वैल्यू डालना है, बाकी का वैल्यू अपने आप चेंज हो जाएगा दोस्तों। तो इस हिसाब से आप ये कैलकुलेशन कर सकते हैं। मैं इसको पहले से दोस्तों जैसे था वैसे कर देता हूँ। देखिए 79,800 मैंने बना दिया, उस हिसाब से ये सब सेट हो गया। अब बस इसको लोन ऑफर, आपको जितना लोन का ऑफर आए वो वैल्यू डालना है और आपका ईएमआई यहाँ पे डालना है। उस हिसाब से ये पूरा का पूरा कैलकुलेशन ऑटोमेटिक होके आ जाएगा। तो दोस्तों इतना मैं मैं आज का वीडियो समाप्त करता हूँ। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।